कई बार हमारे साथ ऐसा होता है कि हम फ्रीडम चाहते हैं, अपना खुद का बिजनेस शुरू करना चाहते हैं, लेकिन कुछ नेगेटिव थॉट्स, कुछ मेंटल ब्लॉकेज उसे रोकती हैं। वो लोगों का दिखाया हुआ डर होता है, एक्सपीरियंस की कमी होती है, या फिर जानकारी का अभाव भी होता है। लेकिन अगर आप बिजनेस शुरू करना चाहते हैं और चाहते हैं कि बिजनेस की बेसिक नॉलेज आपको मिल जाए, तो फिर आज की ऑडियो बुक समरी को सुनने के लिए आपका बहुत बहुत स्वागत है। फेमस एक्टर जॉन वाइने ने एक बार कहा था, लाइफ टफ है, लेकिन अगर आप स्टूपिड हैं तो ये और भी ज्यादा टफ हो जाती है। एक बिजनेस चलाना इतना भी पेचीदा काम नहीं है। एक सक्सेसफुल बिजनेसमैन बनने के लिए आपको एमबीए की डिग्री लेने की जरूरत भी नहीं है। हो सकता है कि आप फेल होने से डरते हो, या शायद आपको पता नहीं है कि शुरुआत कहां से करनी है। अगर आप भी इन सवालों में उलझे हैं तो ये बुक आपके लिए है। ये सबसे प्रैक्टिकल और समझने में आसान बिजनेस बुक है। तो आज की ऑडियो बुक समरी है पर्सनल एमबीए, जिसे लिखा है Josh Kaufman ने। Josh Kaufman एक बिजनेस कोच, की नोट स्पीकर और बेस्ट सेलिंग ऑथर हैं। उन्होंने प्रॉक्टर एंड गैम्बल में कई सालों तक ब्रांड मैनेजर के रूप में काम किया है। फिर उन्हें एहसास हुआ कि उनका पर्पस अपना खुद का बिजनेस स्टार्ट करना है। जॉश ने एमबीए नहीं किया, लेकिन उन्होंने हजारों बिजनेस बुक पढ़कर कई हजार घंटों के प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस से बहुत कुछ सीखा है। इस ऑडियो बुक समरी में आप कई इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स के बारे में सीखेंगे। आप समझेंगे कि असल में बिजनेस कैसे काम करता है, इसकी शुरुआत कैसे करनी चाहिए और अपने मौजूदा बिजनेस को कैसे इंप्रूव किया जा सकता है। आपने अक्सर लोगों को यह कहते सुना होगा कि बिजनेस करना बहुत रिस्की होता है, आप इसमें बड़ा पैसा खो सकते हैं या आप बिजनेस चलाने में एक्सपर्ट नहीं हैं। जितनी भी नेगेटिव बातें लोग आपको बताते हैं उन सब के बारे में भूल जाइए। आपको सक्सेसफुल होने के लिए सब कुछ जानने की जरूरत नहीं है और एक बड़े इन्वेस्टमेंट की जगह आप छोटी सी शुरुआत भी तो कर सकते हैं। एक बिजनेस शुरू करने के लिए आपको पांच चीजों को समझना होगा। तो आइए एक एक करके इन्हें गहराई से समझते हैं। शुरू करते हैं पहले चैप्टर से, जो कि है वैल्यू क्रिएशन। बिजनेस शुरू करने के लिए सबसे पहली चीज जो आपको सोचनी है वो है प्रोडक्ट। आप कौन सा प्रोडक्ट या सर्विस लोगों तक पहुंचाना चाहते हैं? अपने प्रोडक्ट या सर्विस के जरिए आप लोगों को कितनी वैल्यू दे पाएंगे? आपकी असली वर्थ इसी बात पर डिपेंड करती है कि आप लोगों को उनके पैसों के बदले कितनी वैल्यू दे सकते हैं। ऐसी कौन सी चीज है जिसकी लोगों को जरूरत है या मार्केट में जिसकी कमी है या फिर डिमांड है? जो भी चीज कस्टमर्स की लाइफ को थोड़ा भी बेटर बना दे उसे वैल्यू कहा जाता है। वैल्यू एक ऐसा एक्सपीरियंस भी हो सकता है जिसे कस्टमर हमेशा याद रखे और दूसरे प्रोडक्ट उसे अपनी ओर अट्रैक्ट ना कर सकें।
एक ऐसा एक्सपीरियंस जिसके सामने दूसरों की सर्विस फीकी लगने लगती है। यानी अगर आप दूसरों के मुकाबले उसी दाम पर अपने प्रोडक्ट में ज़्यादा वैल्यू जोड़ करके देंगे तो आप लंबे समय तक सक्सेसफुल बने रहेंगे। और यह संभव है। इसी सोच से आप लॉयल कस्टमर्स बना सकते हैं। दुनिया के टॉप ब्रांड्स और बिज़नेस ने इसी बात पर फोकस किया है। इसे और अच्छे से समझने के लिए आइए पहले बिज़नेस को डिटेल में समझते हैं। बिज़नेस एक लगातार चलने वाली प्रोसेस है, जो पहला डिमांड को समझकर प्रोडक्ट या सर्विस क्रिएट करके वैल्यू प्रोवाइड करता है। दूसरा, जो कुछ लोगों की ज़रूरत को पूरा करता है। तीसरा, प्रोडक्ट या सर्विस को ऐसे दाम पर बेचता है जिसे कस्टमर्स देने के लिए तैयार होता है। चौथा, एक ऐसा प्रोडक्ट बनाता है जो लोगों की उम्मीद पर खरा उतर सके। और पांचवा, इस तरह बिज़नेस इतना प्रॉफिट कमा सकता है जिससे बिज़नेस जारी रखने के लिए बिजनेसमैन को सोचना ना पड़े। ये पाँच चीज़ें बिज़नेस के इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं और एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। पहला है वैल्यू क्रिएशन, इसमें कस्टमर की ज़रूरत को समझकर एक प्रोडक्ट या सर्विस बनाया जाता है। और दूसरा है मार्केटिंग, इसका मकसद होता है लोगों का ध्यान अपने प्रोडक्ट की तरफ़ खींचना और अपने बनाए हुए प्रोडक्ट की डिमांड को क्रिएट करना। तीसरा है सेल्स, इसमें आप अपना प्रोडक्ट कस्टमर्स तक पहुंचाते हैं जिसके लिए वो उचित कीमत चुकाते हैं। चौथा है वैल्यू डिलीवरी, इस स्टेप में आपने जो वादा किया था वो वैल्यू और एक्सपीरियंस कस्टमर को देना और इस बात का ध्यान रखना होता है कि आप उनकी उम्मीदों पर खरा उतरें। और पांचवा है फाइनेंस, इसका मकसद ये देखना होता है कि आप इतना प्रॉफिट तो कमाएँ कि बिज़नेस को कंटिन्यू किया जा सके। तो देखा आपने, एक बिज़नेस को चलाने के लिए सिर्फ़ इन पाँच बातों पर ध्यान देना ज़रूरी है। ज़रूरी तो नहीं कि बिज़नेस करना बहुत मुश्किल और पेचीदा हो, और वैसे भी जो जॉब आप कर रहे हैं क्या वो आपके लिए बहुत आसान है? चाहे आपने फाइनेंस के सब्जेक्ट को स्टडी किया हो या नहीं, आप अमीर रहे हो या नहीं, आपके परिवार में कभी भी किसी ने बिज़नेस नहीं किया हो, तब भी आप अपने दम पर बिज़नेस की शुरुआत कर सकते हैं। अपने बिज़नेस के इन पाँच पॉइंट्स को पेपर पर लिखें या आप एक सिंपल डायग्राम भी बना सकते हैं। अगर आपने इसे ठीक से कर लिया तो इसका मतलब है कि आप सही डायरेक्शन में बढ़ रहे हैं। इसका मतलब यह भी है कि आपके पास एक क्लियर बिज़नेस प्लान है और वो बिल्कुल सक्सेसफुल हो सकता है। आपको एक बात और जानने की जरूरत है, इसे iron law of the market कहते हैं। इसे हम इस कहानी से समझ सकते हैं। डीन केमन एक इन्वेंटर हैं। 2002 में उन्होंने सेगवे पीटी बनाई थी। ये एक self balancing two wheeler scooter है जिसे उन्होंने पाँच हजार डॉलर में बेचा था।
डीन का कहना था कि उनका प्रोडक्ट ट्रांसपोर्ट इंडस्ट्री में एक रिवॉल्यूशन लाने की ताकत रखता था। ठीक वैसे ही जैसे कार के इन्वेंशन ने घोड़ों और बग्गियों की जगह ले ली थी। उन्होंने उम्मीद की थी कि वो एक साल में पचास हज़ार स्कूटर बेचेंगे, लेकिन पाँच साल बाद भी वो सिर्फ़ तेईस हज़ार स्कूटर ही बेच पाए थे। जी हाँ, ट्वेंटी थ्री थाउज़ेंड। और ये उनके गोल का दस परसेंट भी नहीं था। स्कूटर का डिज़ाइन उसका प्रॉब्लम नहीं था, वो काफ़ी सिंपल और आरामदायक था, और तो और वो इको फ्रेंडली भी था। प्रॉब्लम थी उसकी कॉस्ट। लोग एक स्कूटर पर पाँच हज़ार डॉलर खर्च नहीं करना चाहते थे। इसके बजाय पैदल चलना या बाइक पर जाना ज़्यादा सस्ता था। इस प्रोडक्ट की मार्केट में कोई डिमांड थी ही नहीं। जो बिजनेसमैन बनना चाहते हैं वो अक्सर यही गलती दोहराते हैं। प्रॉफिट कमाने के लिए मार्केट में आपके प्रोडक्ट की रियल डिमांड होनी चाहिए। अगर ये सिर्फ़ आपकी इमेजिनेशन में होगा तो काम नहीं करेगा। इसे iron law of the market कहते हैं। अगर आपके प्रोडक्ट की डिमांड नहीं होगी तो इसे खरीदेगा कौन? इसीलिए अपने बिज़नेस प्लान को बनाने के बाद उसे दोबारा ठीक से देखें। थोड़ा बहुत मार्केट रिसर्च करना बहुत फ़ायदेमंद होगा। और आइए अब अगले चैप्टर पर बढ़ते हैं, जो है मार्केटिंग। आपका प्रोडक्ट तो रेडी है, मगर अब आप अपने प्रोडक्ट की डिमांड कैसे क्रिएट करेंगे? ये सिर्फ़ मार्केटिंग द्वारा ही किया जा सकता है। सिर्फ़ प्रोडक्ट बनाना ही काफ़ी नहीं है। आप क्या ऑफ़र कर रहे हैं, लोगों को इसके बारे में पता होना चाहिए। मार्केटिंग का मकसद होता है सही लोगों का ध्यान अपनी ओर अट्रैक्ट करना और आपका प्रोडक्ट खरीदने के लिए उनमें दिलचस्पी जगाना। ये आपके टारगेट कस्टमर्स होते हैं। मार्केटिंग उन कस्टमर्स को ढूँढने का साइंस है जो आपका प्रोडक्ट ज़रूर खरीदेंगे। जो बिज़नेस सबसे तेज और कम पैसों को खर्च करके अपने टारगेट कस्टमर्स को अट्रैक्ट कर लेता है, उसे एक उम्दा और सक्सेसफुल बिज़नेस कहा जा सकता है। आप जितने ज़्यादा लोगों तक अपना प्रोडक्ट पहुँचा पाएँगे, आप उतने ज़्यादा सक्सेसफुल होंगे। मार्केटिंग को अक्सर सेल्स समझने की गलती की जाती है। हम सबने डायरेक्ट मार्केटिंग के बारे में सुना है। इसमें सेल्समैन स्पॉट पर कस्टमर्स को अपना प्रोडक्ट दिखाकर उसे खरीदने के लिए कन्विंस करता है। लेकिन आमतौर पर मार्केटिंग राइट कस्टमर्स का ध्यान अपनी ओर खींचने के बारे में है। तो वहीं सेल उसे कहा जाता है जब कस्टमर आपका प्रोडक्ट खरीद कर बदले में आपको पैसे देता है। यानी मार्केटिंग वो मैकेनिज्म है जो आपके टारगेट कस्टमर्स को आपके प्रोडक्ट के बारे में बताता है। लोगों का ध्यान खींचना बहुत मेहनत का काम है। लोग अपने डेली लाइफ में इतनी बिज़ी हैं कि हो सकता है कि उनका ध्यान आपके प्रोडक्ट पर न जाए। इसीलिए आपकी मार्केटिंग बहुत ज़बरदस्त और असरदार होनी चाहिए, ताकि कस्टमर उसे नोटिस करने पर मजबूर हो जाए।
अब सवाल यह है कि इसे किस तरह किया जा सकता है। पहला, मार्केटिंग राइट कस्टमर को अट्रैक्ट करने के लिए किया जाना चाहिए। मान लीजिए कि आप घर पर बना वेजिटेरियन खाना बेचना चाहते हैं तो सोशल मीडिया पर वेजिटेरियन ऑडियंस को सर्च करें। आप वहाँ पर एक ब्लॉग पोस्ट कर सकते हैं या अपनी वेबसाइट का लिंक शेयर कर सकते हैं। अगर आप नॉन वेजिटेरियन ऑडियंस को अपने ऐड के बारे में बताएँगे तो ये आपकी बेवकूफ़ी होगी। दूसरा, आपकी मार्केटिंग कुछ हटकर होनी चाहिए, कुछ ऐसा जिसे देखकर उससे नजरें हटाना मुश्किल हो, जो कस्टमर में उस प्रोडक्ट के बारे में और जानने की इच्छा पैदा करे। जैसा कि इस एग्जाम्पल में Josh कॉफमैन जब भी जॉगिंग पर जाते तो अपना वीब्रम फाइव फिंगर शूज पहनते थे। वो जूते काफी यूनिक थे और आसानी से किसी का भी ध्यान अपनी ओर खींच लेते थे। रास्ते में लोग अक्सर जॉश को रोककर उनके जूतों के बारे में पूछा करते थे। जूतों का शेप इतना हटकर था कि लगता था मानो उसे ग्लव्स और जूतों की डिजाइन को मिक्स करके बनाया गया था। अंगूठे की जगह एक पॉकेट जैसा शेप था। उनके सोल पतली रबर के थे जो रास्ते पर पड़े पत्थर और कांच से पैरों को सुरक्षित रखने का काम करते थे। इसे पहनने वाले के पैर बिल्कुल एक मेंढक के पैर जैसे लगते थे। उसकी डिजाइन इतनी अलग थी कि सबकी नजर उस पर पड़ ही जाती। यहाँ तक कि एक खड़ूस और स्ट्रिक्ट दिखने वाला आदमी भी जॉश को रोककर पूछ ही लेता कि उन्होंने जूते कहाँ से खरीदे। वीब्रम को अब एडवर्टाइज करने की जरूरत नहीं थी। उनका ये यूनिक प्रोडक्ट अपने आप बिक जाता था। ये प्रोडक्ट बहुत ज्यादा सक्सेसफुल रहा। 2006 में जब इसे पहली बार मार्केट में डिस्प्ले किया गया, तब से लेकर हर साल इसकी सेल तीन गुना बढ़ती रही। ये एक फैशन ट्रेंड और क्रेज बन गया था। 2009 तक इसकी टोटल सेल 10 मिलियन डॉलर तक पहुँच गई। उन्हें टीवी कमर्शियल और बड़े-बड़े बिल बोर्ड के जरिए एडवर्टीजमेंट करने की जरूरत ही नहीं थी। ऑथर सेथ गोडिन का कहना है कि मार्केटिंग एकदम यूनिक और दिलचस्प होनी चाहिए, बिल्कुल एक पर्पल काउ की तरह। जितने भी मार्केटिंग टेक्निक्स और आइडियाज हैं वो सब ब्राउन काउ जैसे हैं, बिल्कुल एक जैसे, बोरिंग और ऑर्डिनरी। अब एक फील्ड में बहुत सारे ब्राउन काउस के बीच में एक पर्पल काउ को इमेजिन करें, आपकी नजर उस पर पड़ेगी ही पड़ेगी। आप चाहकर भी उससे नजरें नहीं हटा पाएँगे। आपको एग्जैक्टली यही अपने कस्टमर के साथ करना है। आपकी मार्केटिंग इतनी जबरदस्त होनी चाहिए कि लोग आपका प्रोडक्ट खरीदे बिना ना रह सकें। तो इसी के साथ अगले चैप्टर की ओर बढ़ते हैं, जो कि है सेल्स। सेल्स बिजनेस प्रोसेस का वो हिस्सा है जहाँ आपके पास असल में पैसा आता है। अगर आपकी मार्केटिंग जोरदार है तो प्रोडक्ट अपने आप बिकने लगेगा। आपको अलग से कोई स्ट्रेटेजी या ट्रिक यूज करने की जरूरत नहीं होगी।
आपका गोल होना चाहिए कि लोग आपके प्रोडक्ट के बारे में जानें, उसे पसंद करें और उसकी क्वालिटी पर भरोसा करें। तब जाकर वो हमसे खरीदेंगे बार बार खरीदेंगे और लोगों को भी इसके बारे में बताएँगे। सेल्स का सीधा कनेक्शन वैल्यू क्रिएशन, मार्केटिंग और वैल्यू डिलीवरी से है। आपको राइट कस्टमर पर फोकस मार्केटिंग के साथ उनका भरोसा जीतना होगा। लेकिन अगर आपकी क्वालिटी खराब हुई तो सब कुछ बेकार हो जाएगा। आप ब्रांड और रेपुटेशन सिर्फ़ तब बना पाएँगे जब आपके प्रोडक्ट की क्वालिटी टॉप क्लास होगी। आप जितना ज़्यादा वैल्यू अपने प्रोडक्ट में जोड़ते जाएँगे, आपके कस्टमर्स उतने ही आपकी तरफ़ लॉयल होंगे। वैल्यू जोड़ने का मतलब है अपने कस्टमर्स को उसी कीमत पर एक ऐसा एक्सपीरियंस देना जो दूसरे ना दे सके। कई बार ये एक्सपीरियंस उनके लिए इतना अच्छा होता है कि वो ज़्यादा कीमत चुकाने के लिए भी तैयार हो जाते हैं। आपको अपने कस्टमर्स को अपने साथ बांधे रखना है, ताकि अगर नए प्रोडक्ट्स लॉन्च हों, तब भी वो आपका ही प्रोडक्ट खरीदना पसंद करें। जब कस्टमर आपके प्रोडक्ट और सर्विस से संतुष्ट होंगे, तब वो दूसरों को इसके बारे में बताएँगे। आप इसे माउथ टू माउथ पब्लिसिटी भी कह सकते हैं, जब आपके प्रोडक्ट की क्वालिटी उसकी पब्लिसिटी का कारण बन जाती है। सेल बढ़ाने की एक और टिप है, इसे डैमेजिंग एडमिशन कहा जाता है। जब कोई चीज़ बहुत अच्छी होती है तो लोगों को उस पर शक होने लगता है, उस पर विश्वास करना मुश्किल हो जाता है। अगर आपका ऑफ़र कुछ ज़्यादा ही परफेक्ट हुआ तो संभावना है कि लोग पूछने लगेंगे कि चक्कर क्या है भाई। डैमेजिंग एडमिशन कस्टमर को सीधे सीधे अपने प्रोडक्ट की कमी यानी ड्रॉबैक बताने के बारे में है। इस तरह आप उनका भरोसा जीत सकते हैं। ऐसा करने से उन्हें एहसास होगा कि आपने झूठ बोलकर उन्हें चीट करने की कोशिश नहीं की है। Josh Kaufman और उनकी वाइफ केल्सी कोलोराडो में एक घर रेंट पर लेना चाहते थे। उस समय वो न्यूयॉर्क में रहते थे। उनके नए लैंडलॉर्ड बेन और बेटी ने डैमेजिंग एडमिशन का इस्तेमाल किया था। उन्होंने उन्हें प्रॉपर्टी के बारे में सब खुलकर बताया। नॉर्दर्न कोलोराडो एक पहाड़ी इलाका है। उन्होंने जॉश को बताया कि उन्हें रॉक स्लाइड के लिए तैयार रहना होगा। उन्हें आसपास के एरिया में घूमने वाले शेर और भालू से भी चौकन्ना रहना होगा। जॉश ये सुनकर घबराए नहीं और ना ही उनका मन बदला। अब वो बेन और बेटी पर और भी ज़्यादा भरोसा करने लगे। उन्हें इस बात की खुशी थी कि उन्होंने कुछ छुपाया नहीं। उनके साथ क्या क्या हो सकता है इस बारे में खुलकर बता दिया और आखिर में भालू को भगाने के लिए पेपर स्प्रे खरीदने के बाद उन्होंने फाइनली रेंट एग्रीमेंट पर साइन कर दिया। अब उन्हें एक कार की भी ज़रूरत थी, क्योंकि न्यूयॉर्क में उनके पास अपनी कार नहीं थी। उन्होंने online second hand car search करना शुरू किया, लेकिन ऑनलाइन एक बड़ी अमाउंट का पेमेंट करने में उन्हें हिचकिचाहट हो रही थी। तब उन्हें car dealer master auto collection के बारे में पता चला। उन्होंने जॉश को कार की छोटी से छोटी डिटेल्स को ठीक से दिखाने के लिए कई फ़ोटोज़ दिखाए। यहाँ तक कि कार के पीछे जो थोड़ा सा खरोंच का निशान था, उसे कार डीलर ने छुपाया नहीं, बल्कि उसकी भी फ़ोटो जॉश को भेजी।
जॉश और उनकी वाइफ कार डीलर की ऑनेस्टी से बहुत खुश थे। उन्हें विश्वास हो गया था कि डीलर भरोसेमंद था, इसीलिए उनमें कार खरीदने का कॉन्फिडेंस और भी बढ़ गया था। मान लीजिए कि आप एक लैपटॉप डीलर हैं तो आप कस्टमर को एक्सप्लेन कर सकते हैं कि लैपटॉप का एक पर्टिकुलर मॉडल ऑफ़िस और घर के काम के लिए तो बहुत बढ़िया है, लेकिन गेमिंग के लिए नहीं, क्योंकि उसमें हाई ग्राफिक्स और ज़्यादा स्पेस की ज़रूरत होती है। या अगर आप स्मार्टफ़ोन के सेक्टर में हैं तो आप कस्टमर्स को बता सकते हैं कि इस फ़ोन का कैमरा क्वालिटी तो लाजवाब है, लेकिन बैटरी कैपेसिटी कम है। सच बोलने से, सब कुछ पहले बता देने से आप कस्टमर्स का विश्वास जीत सकते हैं और बहुत हाई चांसेस हैं कि आपकी डील उस वक्त फाइनल भी हो जाए। तो आइए अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट चैप्टर की ओर, जो कि है वैल्यू डिलीवरी। एक अच्छे बिज़नेस का सीक्रेट मंत्र होता है, आपने जो वादा किया उसे ठीक से अपने कस्टमर तक पहुंचाना। कई बिज़नेस झूठे वादे करके कस्टमर से पैसे तो ऐंठ लेते हैं, लेकिन बदले में उन्हें कुछ और ही डिलीवर करते हैं। उसे स्कैम और धोखा कहा जाता है। वैल्यू डिलीवरी का मतलब होता है कस्टमर ने जितने पैसे दिए उसके बराबर या उससे ज़्यादा वैल्यू उसे देना। इस प्रोसेस में कई चीज़ें शामिल हैं, जैसे इन्वेंट्री मैनेजमेंट, ऑर्डर प्रोसेस करना, प्रोडक्ट डिलीवरी और सेल के बाद कस्टमर सर्विस। सबसे उम्दा बिज़नेस वो होता है जो कस्टमर के सामने ऐसा प्रोडक्ट पेश करे जो उसकी उम्मीदों से भी ऊपर हो। इसका मतलब है कि आपके प्रोडक्ट डिलीवरी में अच्छी क्वालिटी, भरोसेमंद सर्विस और फास्ट सर्विस ये सब शामिल होने चाहिए। इस बात की गारंटी है कि एक हैप्पी और सेटिस्फाइड कस्टमर दोबारा आपका प्रोडक्ट ज़रूर खरीदेगा। ये कस्टमर दूसरों को आपके प्रोडक्ट के बारे में बताकर आपकी सेल भी बढ़ा सकता है। क्या आप ज़ैपोस की सक्सेस का सीक्रेट जानना चाहते हैं? ज़ैपोस एक लीडिंग ऑनलाइन शू स्टोर है। 2009 में अमेजॉन ने ज़ैपोस को 1.2 बिलियन डॉलर में खरीद लिया था। ज़ैपोस कस्टमर को फ्री शिपिंग की सुविधा देते थे। इसके अलावा अगर कस्टमर का मन बदल जाए तो उन्हें जूते रिटर्न करने की भी फैसिलिटी दी गई थी और ज़ैपोस उनसे बिना कोई सवाल पूछे जूते वापस ले लेते थे। इन सब सुविधाओं के कारण ज़्यादा से ज़्यादा लोग उनसे जूते खरीदने लगे। लेकिन ज़ैपोस की एक खासियत जो उन्हें दूसरों से अलग बनाती थी, वो ये थी कि वो कस्टमर को उनकी उम्मीद से बढ़कर सर्विस देते थे। वो नेक्स्ट डे डिलीवरी से अपने कस्टमर्स को सरप्राइज़ कर देते थे। ऑर्डर प्लेस करते समय उनकी वेबसाइट पर लिखा होता था कि डिलीवरी में तीन से सात दिन लग जाएँगे, लेकिन वो अगले दिन डिलीवरी कर कस्टमर को हैरान कर देते थे। ज़ैपोस ने अपने स्टोर के लिए या जो एक्स्ट्रा सुविधा वो दे रहे थे उसके लिए कभी एडवर्टाइज नहीं किया। वो सिर्फ़ अपने कस्टमर को एक अच्छा एक्सपीरियंस देना चाहते थे, इसलिए उनके कई लॉयल कस्टमर्स बनते चले गए। आप भी ऐसा कर सकते हैं। हमेशा अपने कस्टमर की जरूरत को पूरा करने और उनकी उम्मीद से बढ़कर कुछ देने की कोशिश करें।
नहीं तो आपके और दूसरों के सर्विस में कोई फर्क नहीं होगा। आप एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी नहीं, बल्कि सिर्फ ऑर्डिनरी सर्विस देने वाले बनकर रह जाएंगे। अब हम बात करते हैं प्रेडिक्टेबिलिटी की। इसका मतलब होता है कि आपने जो वादा किया था बिल्कुल उसी समय कस्टमर को क्वालिटी प्रोडक्ट डिलीवर करना। यह फैक्टर मार्केट में आपकी गुडविल बनाता है। आइए इसे इस कहानी से समझते हैं। ओहायो में आरोन और पैट्रिक शिरा दो भाई रहते थे। वो बिजनेस पार्टनर्स भी थे। उन्हें शिरा सन्स पेंटिंग्स के नाम से जाना जाता था। वो ज्यादातर लार्ज स्केल पेंटिंग प्रोजेक्ट का काम करते थे, जैसे यूनिवर्सिटी, मल्टी मिलियन डॉलर के घर, मिलिट्री बेस आदि आदि। उन्होंने जब शुरुआत की थी तब उनके पास कुछ भी नहीं था, लेकिन कुछ समय बाद वो ओहायो में एक जाने माने पेंटिंग ब्रांड के नाम से मशहूर होने लगे थे। तो इन दो नौजवानों ने उस एरिया के पेंटिंग दिग्गजों से कैसे मुकाबला किया? इसका राज है प्रेडिक्टेबिलिटी। उन्हें हायर करने का मतलब था कि इस बात की पूरी गारंटी थी कि वो आपको बिल्कुल टाइम पर क्वालिटी प्रोडक्ट डिलीवर करेंगे। ना क्वालिटी में कोई कसर बाकी होगी और ना टाइम में कोई देरी। इसीलिए दिन ब दिन उनके कस्टमर्स की गिनती बढ़ती जा रही थी। उनके मुकाबले दूसरे पेंटर्स काफी अनप्रेडिक्टेबल थे। वो काम को खत्म करने में बहुत समय लगाते थे, काम में देर से आते, बातचीत में मिलनसार और व्यवहारिक भी नहीं थे। उनके काम की क्वालिटी भी अच्छी नहीं थी। लेकिन आरोन और पैट्रिक अलग थे। वो हमेशा समय पर काम शुरू करते और समय पर उसे पूरा भी कर देते थे। उनका स्वभाव अच्छा था और काम की क्वालिटी बहुत बेहतरीन थी। इन गुणों के कारण मार्केट में शिरा सन्स का नाम बनने लगा और उनकी अच्छी रेपुटेशन बन गई थी। प्रेडिक्टेबिलिटी में तीन फैक्टर्स होते हैं। पहला है यूनिफॉर्मिटी, यानी आपका प्रोडक्ट या सर्विस हमेशा बिल्कुल सेम होना चाहिए। एग्जाम्पल के लिए कोका कोला। क्या आपने कभी गौर किया है कि आप दुनिया के किसी भी कोने में जब कोक पीते हैं तो उसका टेस्ट बिल्कुल सेम होता है और लोग ये उम्मीद भी करते हैं कि उसका टेस्ट बिल्कुल सेम हो। इसे यूनिफॉर्मिटी कहते हैं। ये करना इतना आसान नहीं है। इस ड्रिंक को बनाने से लेकर इसकी पैकेजिंग और डिस्ट्रीब्यूशन के हर स्टेप में कोका कोला ने यूनिफॉर्मिटी को बरकरार रखा है। जरा सोचकर देखिए कि हजारों जगह बिल्कुल सेम प्रोडक्ट पहुंचाने के लिए ट्रांसपोर्ट, वेयरहाउस और न जाने किन किन चीजों की जरूरत पड़ती है। दूसरा फैक्टर है कंसिस्टेंसी, जिसका मतलब है कि उसी क्वालिटी का प्रोडक्ट बार बार कस्टमर्स को देते रहना। कोका कोला ने 1980 में एक गलती की थी। उन्होंने कोक की रेसिपी में बदलाव किया था। उन्होंने न्यू कोक के नाम से प्रोडक्ट बेचना शुरू किया, लेकिन वो लोगों को बिल्कुल पसंद नहीं आया। अपनी गलती का एहसास होने के बाद उन्होंने दोबारा पुरानी रेसिपी को फॉलो करना शुरू किया और उसकी सेल पहले की ही तरह तेजी से बढ़ने लगी। तीसरा फैक्टर है रिलायबिलिटी, यानी अपने प्रोडक्ट को बिना किसी गलती और बिना देर किए लोगों तक पहुंचाना।
ऑनलाइन स्टोर स्नैपडील के साथ पास्ट में शर्मिंदा करने वाले कई हादसे हो चुके हैं। एक बार एक कस्टमर ने Samsung Galaxy Core smartphone order place किया था, लेकिन जब पैकेज की डिलीवरी की गई तो बॉक्स में से साबुन की बट्टी निकली। ऐसी ही एम्बेरसिंग घटना एक बार फिर हुई जब एक कस्टमर ने मैकबुक प्रो का ऑर्डर दिया था और बदले में उसे हीटर डिलीवर किया गया। अरे रुकिए, अभी खत्म नहीं हुआ। एक बार किसी कस्टमर ने आईफोन 4S का ऑर्डर किया था, लेकिन जब उसने बॉक्स खोला तो उसमें से मार्बल स्टोन से भरा बैग निकला। इन सबसे उबरने के लिए स्नैपडील ने नई शुरुआत की और स्नैपडील 2.0 लॉन्च किया। एक अच्छी रेपुटेशन बनाने के लिए कस्टमर को आप पर भरोसा होना चाहिए कि अगर उन्होंने आपको ऑर्डर किया है तो उन्हें सही समय पर अच्छी क्वालिटी प्रोडक्ट ही डिलीवर किया जाएगा। इसीलिए आपको अपना वैल्यू डिलीवरी करने में यूनिफॉर्म, कंसिस्टेंट और रिलायबल तीनों होना होगा। लॉयल कस्टमर्स बनाना इतना आसान नहीं है, लेकिन इन तीनों बातों को ध्यान में रखने के बाद आप ज्यादा प्रॉफिट और ज्यादा लॉयल कस्टमर्स दोनों ही कमा सकते हैं। और आइए अब बात करते हैं फाइनेंस की। जब भी लोग फाइनेंस शब्द को सुनते हैं तो बड़े-बड़े बोरिंग बार चार्ट, स्प्रेडशीट और कभी ना खत्म होने वाले नंबर्स के बारे में सोचने लगते हैं। लेकिन अगर आप सिर्फ जरूरी बातों पर फोकस करेंगे तो फाइनेंस को समझना सिंपल है। फाइनेंस वो नॉलेज और साइंस है जिसका काम ये देखना है कि बिजनेस में पैसा कहाँ जा रहा है और कहाँ से आ रहा है। इसके बाद ये डिसाइड करना कि कितना पैसा कहाँ लगाना है और फिर देखना और समझना है कि आप जैसे पैसों को मैनेज कर रहे हैं, क्या वो आपको मनपसंद रिजल्ट दे रहा है या नहीं। आपको किसी डरावने बार ग्राफ और लंबे कैलकुलेशन को समझने की जरूरत नहीं है। चाहे आप एक बिजनेस ग्रेजुएट हो या ना हो, तब भी आप इसे आसानी से और अच्छे से हैंडल कर सकते हैं। तो चलिए मान लेते हैं कि आपने एक बिजनेस शुरू किया है और वो काफी अच्छा चल रहा है, आपके प्रोडक्ट से अच्छी कमाई हो रही है। उसके बाद आपको कई सारे बिल्स, एम्प्लॉयज की सैलरीज वगैरह के खर्चों को उठाना पड़ता है। इसके बाद जो बचता है वो होता है आपका प्रॉफिट। यहां से प्रॉफिट मार्जिन की शुरुआत होती है। अगर आपका बिजनेस साल में 10 लाख डॉलर कमा रहा है, लेकिन आपके खर्चे ही नौ लाख निन्यानवे हजार नौ सौ निन्यानवे डॉलर हैं, तो ये तो बेवकूफी वाली बात हो गई ना। आपको ज्यादा कमा करके कम खर्च करना होगा ताकि आप ज्यादा से ज्यादा प्रॉफिट घर ले जा सकें। इस प्रॉफिट को आप बिजनेस को बढ़ाने के लिए या अनएक्सपेक्टेड घटनाओं में सर्वाइव करने के लिए यूज कर सकते हैं। अगर आपका प्रॉफिट मार्जिन कम होता गया तो बिजनेस बंद होने की नौबत आ सकती है। प्रॉफिट मार्जिन का सिंपल मतलब है कि पैसे कमाने के लिए आपको कितने पैसे लगाने हैं।
जब रेवेन्यू और एक्सपेंसेस को माइनस किया जाता है, तब हमें प्रॉफिट मिलता है। ये मार्जिन जितना बड़ा होगा, उतना ही फ़ायदेमंद होगा आपका बिज़नेस। तो मान लेते हैं कि 200 डॉलर कमाने के लिए आपको 100 डॉलर खर्च करने होंगे। ये 100 परसेंट प्रॉफिट मार्जिन हुआ। अगर आपकी प्रोडक्शन कॉस्ट 50 डॉलर है और आप एक यूनिट 150 डॉलर में बेचते हैं तो प्रॉफिट मार्जिन 50 परसेंट हुआ। प्रॉफिट ही तो है जो किसी भी बिज़नेस को कंटिन्यू करने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है। या आपके टाइम, एफर्ट और एनर्जी इन्वेस्टमेंट का रिज़ल्ट होता है। लेकिन बिज़नेस सिर्फ़ प्रॉफिट के बारे में नहीं है। पैसा इसका एक टूल है। अगर आपका प्रॉफिट फिगर बहुत बड़ा नहीं है, तब भी आप एक संतुष्ट और खुश बिजनेसमैन हो सकते हैं। हम कॉन्सेप्ट ऑफ़ सफिशिएंसी की बात कर रहे हैं। आइए इस कहानी से ये समझते हैं। एक बार एक कंपनी का सीनियर एम्प्लॉय छुट्टियाँ मनाने गया। उसके डॉक्टर ने उसे ब्रेक लेने की सलाह दी थी, इसीलिए वो एक छोटे से गाँव में हरियाली और शांति के बीच कुछ समय बिताने चला गया। एक दिन वो वॉक पर निकला। नदी किनारे चलते चलते उसकी नज़र एक मछली पकड़ने वाले पर पड़ी। वो अभी अभी मछलियाँ पकड़कर अपनी बोट के साथ लौट रहा था। उसने कई बड़ी बड़ी मछलियाँ पकड़ी थीं। इतनी अच्छी क्वालिटी की मछलियाँ पकड़ने के लिए उस आदमी ने मछुआरे की बहुत तारीफ़ की। उसने पूछा, सर, इन्हें पकड़ने में आपको कितना समय लगा? ज़्यादा नहीं, मछुआरे ने कहा। आप कुछ देर रुककर और मछलियाँ क्यों नहीं पकड़ लेते? उस व्यक्ति ने पूछा। मैं अपने परिवार का पेट भरने जितना कमा लेता हूँ, मछुआरे ने कहा। तो फिर आप बाकी समय में क्या करते हैं? उस आदमी ने पूछा। मैं अपने बच्चों के साथ खेलता हूँ, बीवी के साथ समय बिताता हूँ, अपने दोस्तों से गप मारने जाता हूँ, मछुआरे ने जवाब दिया। सर, मैंने हार्वर्ड यूनिवर्सिटी से एमबीए किया है, मैं आपकी मदद कर सकता हूँ। आपको थोड़ी और देर मछलियाँ पकड़नी चाहिए, ज़्यादा प्रॉफिट से आप और बोट खरीद पाएँगे। बीच में किसी आदमी के ज़रिए मछलियाँ बेचने की बजाय आप सीधे कस्टमर को बेच सकते हैं, फिर आप अपनी फैक्ट्री भी शुरू कर सकते हैं। आप मछलियों को कैन में पैक करके ग्रोसरी स्टोर में भी बेच सकते हैं। अगर आपने सब ठीक से मैनेज किया तो आप इस छोटे से गाँव से निकलकर एक बड़े शहर में रह पाएँगे। आपकी लाखों में कमाई होगी। अच्छा, और इन सब में कितना वक्त लगेगा? मछुआरे ने पूछा। पंद्रह से बीस साल या शायद पच्चीस साल भी लग सकते हैं, उस आदमी ने कहा। ओ, फिर उसके बाद क्या होगा? मछुआरे ने सवाल किया। अरे यही तो कमाल की बात है, आप अपनी ढेर सारी जमा पूंजी के साथ रिटायर हो सकते हैं। उसके बाद फिर आप अपने बच्चों के साथ खेल सकते हैं, बीवी के साथ समय बिता सकते हैं, दोस्तों के साथ गप मार सकते हैं। तो मछुआरे ने कहा, वो तो मैं अभी भी कर रहा हूँ।
तो अंत में यही समझ में आता है कि मछुआरा उस एम्प्लॉय से कम कमाते हुए भी ज़्यादा खुश था। वो अपने परिवार की जरूरतों को पूरा करने जितना कमाकर अपनी ज़िंदगी में मस्त था। दूसरी ओर वो एम्प्लॉय लाखों कमा रहा था, लेकिन उसका सारा समय ऑफ़िस में बीत जाता था। उसके पास अपने परिवार के लिए समय ही नहीं था। इसने उसे थका दिया था, बीमार कर दिया था, जिस वजह से डॉक्टर ने उसे रिलैक्स करने की सलाह दी थी। इसी का मतलब होता है सफिशिएंट होना, यानी काफ़ी होना। सिर्फ़ लाखों कमाने से बिज़नेस सक्सेसफुल नहीं होता। आपको उतने ही प्रॉफिट की ज़रूरत है जिससे आप ठीक से बिज़नेस चला सकें और अपने परिवार की जरूरतों को पूरा कर सकें। बचे हुए समय में आप इस जीवन का आनंद ले सकते हैं। अभी तो आप इस दौड़ती हुई दुनिया में इतने बिज़ी हैं कि आपके पास ढलते हुए सूरज को देखने का भी वक्त नहीं है। लेकिन कहीं ऐसा ना हो कि आपको यह भी पता ना चले कि काम करते करते न जाने कब ज़िंदगी की शाम हो गई, क्योंकि एम्प्लॉयज़ और कॉन्ट्रैक्टर्स को महीने के अंत में पैसे दिए जाते हैं। तो आप हर महीने के खर्चों को कैलकुलेट कर सकते हैं। जब तक खर्चों के बाद बचा हुआ प्रॉफिट आपकी जरूरतों को पूरा कर सके, तब तक वो बिज़नेस अच्छा है। तो दोस्तों, इसी के साथ ये ऑडियो बुक समरी यहीं पर खत्म होती है, जो कि हमें ये मैसेज तो देती ही है कि बिज़नेस करना इतना भी कठिन नहीं है। किसी भी सब्जेक्ट के हमेशा कुछ बेसिक्स होते हैं। अगर उन बेसिक्स को समझ लिया जाए तो उस फ़ील्ड में परफॉर्म करना आसान हो जाता है। अगर बिज़नेस करने से डर लगता है या ये सोच है कि यार ये बहुत कठिन होगा तो शुरुआत में हर काम कठिन होता है और फिर धीरे धीरे आसान हो जाता है। तो आपने बिज़नेस के पाँच मेजर फैक्टर्स के बारे में जाना, जो है value creation, marketing, sales, value delivery और फाइनेंस। आपने iron law of the market के बारे में समझा। कोई भी प्रोडक्ट बनाने से पहले मार्केट रिसर्च करना और ये जानना कि क्या सच में उस प्रोडक्ट की डिमांड है या नहीं, सबसे ज़रूरी स्टेप है। बिना ऐसा किए प्रोडक्ट को मार्केट में लॉन्च करना बेवकूफ़ी है। आपने राइट कस्टमर्स का ध्यान खींचने के बारे में भी सीखा। अपनी मार्केटिंग उन लोगों पर फोकस करें जिनकी आपके प्रोडक्ट को खरीदने की सबसे ज़्यादा संभावना है। आपने गुडविल और रेपुटेशन के इंपॉर्टेंस के बारे में भी जाना। सिर्फ़ अच्छी क्वालिटी आपको एक ब्रांड बनाने की ताकत रखता है। लोगों को आपके प्रोडक्ट के बारे में जानने की, उसे पसंद करने की और आप पर भरोसा करने की ज़रूरत है। तब जाकर वो बार बार आपसे खरीदेंगे और दूसरों को भी इसके बारे में बताएँगे। आपने प्रेडिक्टेबिलिटी के बारे में जाना। इस बात का ध्यान रखें कि आप एग्जैक्टली वही प्रोडक्ट उसी क्वालिटी के साथ समय पर कस्टमर्स तक पहुंचाएँ। और अंत में आपने सफिशिएंसी के बारे में समझा। जब तक आप खर्चों के बाद उचित प्रॉफिट घर ले जाते हैं, तब तक आपका बिज़नेस सक्सेसफुल है। अमाउंट मायने नहीं रखता, ये सबके लिए अलग अलग होगा। ज़रूरत से ज़्यादा काम करने के चक्कर में उन अनमोल पलों को ना गंवाएँ जो आप अपने परिवार और अपनों के साथ बिता सकते हैं। हमारी इच्छाएँ कभी खत्म नहीं होंगी और ना ही वो कभी कम होने वाली हैं। तो इसका मतलब ये नहीं हुआ कि हम बस बिना रुके काम करते रहें।
सिर्फ प्रॉफिट के फिगर से सक्सेस को नहीं आंका जा सकता। आपको अपने परिवार, एम्प्लॉयज और साथ काम करने वालों की खुशियों को भी ध्यान में रखना होगा। आप कुछ समय निकालकर समाज सेवा के काम में भी हाथ बटा सकते हैं। सेवा सिर्फ पैसों से नहीं की जाती, अपना समय देना भी एक सेवा है। जब आप किसी की जिंदगी को थोड़ा भी बेहतर बनाने में कामयाब हो जाते हैं, तभी सही मायनों में वो एक मीनिंगफुल बिजनेसमैन और जीवन होता है। तो अब आप जानते हैं कि आपको क्या करना है, कैसे बिजनेस की शुरुआत करनी है। किसी भी चीज को खुद को पीछे पकड़कर ना रखने दें। अगर आपने सब कुछ समझदारी और धैर्यता के साथ फॉलो किया तो आपको एक अच्छा बिजनेसमैन बनने से कोई नहीं रोक सकता।